Brij's Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं नींबू का जूस और तरबूज के जूस की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ और इस जूस में मैं sabza seeds यानी कि तुलसी के बीज का यूज़ की हूँ। और तुलसी का बीज जो है हमारे शरीर के लिए बहुत ही उपयोगी होता है। और sabza seeds को हम आइसक्रीम, फलूदा, स्मूदी, दूध में यूज़ कर सकते हैं या सादे पानी में भी इसको हम डालकर पी सकते हैं। और सब्जा सीड जो है वेट लॉस में बहुत ही मदद करता है, तो इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए। तो नींबू का जूस और तरबूज का जूस बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम sabza seeds को भिगा लेते हैं। एक बाउल लेंगे, इसमें हम तीन चम्मच sabza seeds डाल देंगे। सब्जा सीड देखने में ब्लैक कलर का होता है और काफ़ी छोटा होता है, तो जितना ये छोटा होता है उतना ही ये उपयोगी होता है। इसमें आयरन, फाइबर, प्रोटीन और विटामिन्स बहुत मात्रा में मिलती है। sabza seeds में हम पानी डाल देंगे। हम उतना ही पानी डालेंगे जितना कि सीड्स भीग जाए और इसे अच्छा से मिक्स कर लेंगे और 10 से 15 मिनट के लिए इसको भीगने के लिए छोड़ देंगे। जब तक sabza seeds फूल रहा है तब तक हम तरबूज का जूस तैयार कर लेते हैं। तो तरबूज का जूस के लिए तरबूज के छिलके निकाल लिए हैं और इसको काट लिए हैं और इसका बीज हम निकाल लेंगे। अब हम इसका जूस तैयार कर लेते हैं। तो एक जार लेंगे और तरबूज को डाल देंगे। इसमें हम पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करेंगे क्योंकि इस तरबूज में काफ़ी पानी होता है। और एक बड़ा चम्मच चीनी डालेंगे और आधा छोटा चम्मच इसमें सादा नमक डालेंगे, आधा छोटा चम्मच इसमें काला नमक डाल देंगे और फ्रेश पुदीना की पत्ती डालेंगे। काला नमक और पुदीना की पत्ती से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और आधा इंच अदरक का टुकड़ा इसके छिलके निकाल कर छोटे टुकड़ों में डाल देंगे और आधा नींबू हम निचोड़ लेंगे इसमें। तो आधा नींबू का जूस डाल देंगे, इसके बीज हटा लेंगे। चीनी हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे और इसे मिक्सी में एक बार हम पीस लेंगे और इस तरह से जूस तैयार हो गया। अब हम इसे छान लेंगे। अब हम एक बर्तन में छन्नी रखेंगे और इसे छान लेंगे। छन्नी के जगह हम कोई भी मलमल का कपड़ा में भी हम जूस को छान सकते हैं। तो इस तरह से ये छन गया है, इसमें ज़्यादा वेस्ट नहीं निकला है, बहुत कम वेस्ट निकला है, रेसे बहुत कम है। इसको निकाल लेंगे और तरबूज का जूस तैयार हो गया है। अब हम इसको सर्व करेंगे। तो एक ग्लास में हम Ice cube डाल देंगे और इसमें हम थोड़ा सा इसमें हम नमक डाल देंगे। काला नमक आधा छोटा चम्मच के करीब डाल दिए हैं और इसमें तरबूज का जूस डाल देंगे। अब हम इसमें sabza seeds को डाल देंगे। तो sabza seeds दो चम्मच डालेंगे और इतना अच्छा ये फूल चुका है। और sabza seeds को डालकर इसको अच्छा से मिक्स कर लेंगे।
बाकी का जो ग्लास में जो खाली ग्लास है उसमें और भर देंगे जूस को और पुदीना की पत्ती डालकर इसे सर्व करेंगे। अब हम नींबू का जूस तैयार कर लेंगे। एक जार में एक गिलास पानी डाल देंगे, पुदीना के कुछ पत्ती डाल देंगे और ढाई चम्मच इसमें हम चीनी डालेंगे। चीनी पसंद नहीं है तो अवॉइड करें, सिर्फ नमक डालें। और आधा छोटा चम्मच सादा नमक डालेंगे, आधा छोटा चम्मच इसमें काला नमक डाल देंगे और आधा नींबू इसमें हम निचोड़ लेंगे। बीज हटाकर इसमें हम नींबू निचोड़ लेंगे और इसको मिक्सी में चला लेंगे। इस तरह से जूस तैयार कर लेंगे। तो नींबू का जूस तैयार हो गया है। अब हम इसे सर्व करेंगे। अब एक गिलास में हम नींबू का जूस को डाल देंगे और इसमें sabza seeds हम दो चम्मच डालेंगे और इसे अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे और इसमें जूस डाल देंगे। अगर हमें काफ़ी थकावट महसूस होता है और एक गिलास अगर हम नींबू का जूस पी लें तो बहुत ही ताजगी अनुभव होता है, ताजगी का अनुभव होता है। और इस तरह से हम जूस डाल दिए हैं ग्लास में। अब हम इसमें Ice cube डाल देंगे। उसके बाद इसमें हम पुदीना की पत्ती डाल देंगे टॉपिंग पे और नींबू का कुछ टुकड़े डाल देंगे और ये ठंडा ठंडा नींबू का जूस तैयार है। तो नींबू का जूस और तरबूज का जूस बनकर के तैयार है sabza seeds के साथ। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और समर को और भी स्पेशल बनाइए और कैसी बनी ये एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिए। और नींबू का जूस और तरबूज का जूस की रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे ऐसे आने वाले रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.